प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा दसवीं के अध्याय छः त्रिभुज के अंतर्गत प्रश्नावली 6.2 का प्रश्न क्रमांक 4 यहाँ देख रहे हैं, जिसमें आप देख रहे हैं कि यहाँ पे एक आकृति हमें ज्ञात है। इस प्रकार की एक आकृति हमें ज्ञात है और इस आकृति में हमें डी समानांतर ए सी के दिया है और डी एफ समानांतर ए ई के है। तो हमें यह सिद्ध करना है कि बी एफ बटे एफ ई बराबर बी ई बटे ई सी है। तो यहाँ हम सिद्ध करेंगे बी एफ बटे एफ ई, बी एफ बटे एफ ई और बी ई बटे ई सी ये आपस में बराबर है। तो इसके लिए हम सबसे पहले यहाँ पे देख रहे हैं, ध्यान से आकृति को आप देखें तो दो त्रिभुज दिखाई दे रहे हैं आपको। सबसे पहला त्रिभुज तो ये आपको ये बड़ा त्रिभुज बी ए सी दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे जैसा कि हम देख रहे हैं, चूँकि त्रिभुज बी ए सी और एक और त्रिभुज यहाँ पे हम देखेंगे बी ए ई। तो सबसे पहले हम बी ए सी त्रिभुज की बात करेंगे, जिसमें हम देख रहे हैं कि ए सी एक भुजा इसके समानांतर डी ई भुजा होगी, ये आप देख रहे हैं। तो हम यहाँ पे दोनों भुजाएं समानांतर हमें ज्ञात हैं, हमें ज्ञात है डी ई समानांतर है ए सी, ये हमें ज्ञात है। अब चूंकि आधारभूत आनुपातिकता प्रमेय अथवा थेल्स प्रमेय के अनुसार ये इनकी जो अन्य दो भुजाएं हैं समान अनुपात में विभाजित करेंगी। कहने का तात्पर्य है कि इसमें बी और ई सी बराबर होगा बी डी बटे डी ए के। तो हम यहाँ लिखेंगे बी बटे ई सी बराबर होगा बी डी बटे डी ए के। इसको हम समीकरण क्रमांक 1 दे दें। पुनः हम यहाँ पे देखते हैं कि दूसरा त्रिभुज हमें बी ए ई है, तो त्रिभुज बी ए ई में हम देखते हैं ये आपको ज्ञात है डी एफ बटे और ई ए ई जो है समानांतर है, डी एफ और ए ई इसमें हमें समानांतर ज्ञात हैं। तो इसे लिखेंगे डी एफ समानांतर है ए ई, ये हमें ज्ञात है। और इसके आधार पे हम देखते हैं कि जो आधारभूत आनुपातिकता प्रमेय है अथवा थेल्स प्रमेय, तो इसके अनुसार बी एफ और एफ ई का जो अनुपात है, यहाँ हम लिखेंगे बी एफ और एफ ई का अनुपात है वह इस बी डी और डी ए के अनुपात के बराबर होगा। तो हम लिख दें यहाँ पे बी डी बटे डी ए, इसे हम समीकरण क्रमांक दो दे देते हैं। अब समीकरण क्रमांक एक और दो को आप ध्यान से देखें तो राइट हैंड साइड में बी डी बटे डी ए हमें ज्ञात है और तुलना करें हम समीकरण एक एवं दो की, तो यहाँ लिख देते हैं समीकरण एक तथा दो की तुलना से हम देख रहे हैं कि राइट हैंड साइड बराबर है तो इसके लेफ्ट हैंड साइड भी बराबर होंगे, अर्थात बी ई बटे ई सी बराबर होगा बी एफ बटे एफ ई के। ये हमें सिद्ध करना था।